नमस्कार साथियों, मैं कुणाल आप सभी का Sanskriti IAS यूट्यूब चैनल पर स्वागत करता हूं। आज की वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं धर्म परिवर्तन से संबंधित कानूनों के बारे में। कारण क्या है हमारे पास? दरअसल गुजरात सरकार ने एक परिपत्र जारी किया है और जो परिपत्र है यानी कि जो सर्कुलर है, उस सर्कुलर में गुजरात सरकार का यह कहना है कि देखो, गुजरात के अंदर एक बड़ी संख्या में हम ये देख रहे हैं कि लोगों को हिंदू धर्म से बौद्ध धर्म में परिवर्तित कराया जा रहा है। स्थिति तो ठीक है, स्थिति में कोई दो राय नहीं है, लेकिन इस परिवर्तन के दौरान, इस धर्मांतरण की गतिविधि के दौरान जो हमारे राज्य का प्रमुख कानून है, जिसे धार्मिक स्वतंत्रता कानून के रूप से या धार्मिक स्वतंत्रता अधिनियम के रूप में जाना जाता है, उसका ठीक से पालन नहीं हो पा रहा है। अब जब उसका पालन नहीं हो पाएगा तो देखिए यह जो व्यवस्था है यह संविधान के विरुद्ध है और व्यवस्था के विरुद्ध है। जरूरी है कि कोई भी कार्य किया जा रहा हो तो उससे संबंधित जो भी कानून है, जो भी अधिनियम है, उस अधिनियम का पूरा पूरा पालन होना चाहिए। तो यहाँ पर अब गुजरात सरकार ने सर्कुलर जारी करते हुए साफ-साफ कह दिया है कि देखो, अभी तक बहुत सारे लोग यही मानते आए हैं कि हिंदू धर्म में ही बौद्ध धर्म, जैन धर्म, सिख धर्म शामिल है। और सामान्य तौर पर हम लोग स्थिति को समझे तो हम लोग की धारणा भी तो यही रहती है। अभी तक यही मानते आए हैं कि हिंदू धर्म का ही एक अंग है, बौद्ध धर्म हो, जैन धर्म हो या फिर सिख समुदाय हो या इसके अलावा पारसी वगैरह जो भी, उन सबको भी हम लोग सेम ही मानते हैं कि ठीक है, सब है ओवरऑल हिंदू धर्म के अंदर ही, हिंदू समुदाय के अंदर ही सबको गिना जाएगा। यही चल रही है। पर गुजरात सरकार ने भी यहाँ साफ-साफ कह दिया कि देखो ऐसा नहीं है। पहली बात तो अब तक हम यह देखते आए हैं कि लोगों ने यही माना कि बौद्ध धर्म के जो भी चीज़ें हैं वह सब हिंदू धर्म के अनुरूप हैं, इसीलिए अगर आप कन्वर्जन करा रहे हैं यानी कि आप हिंदू से बौद्ध बन रहे हैं तो चीज़ें बहुत ज़्यादा ईजी हैं और आपने चीज़ों को ईजी मानते हुए कानूनों को बहुत अधिक यहाँ पर अवॉइड किया है जो कि नहीं होना चाहिए था। अब ज़रूरी है कि कानूनों का पूरा पूरा पालन हो और पूरा पूरा पालन होने के अलावा आप ये भी ध्यान रखें कि हिंदू धर्म के अंदर बौद्ध, जैन और सिख शामिल नहीं है। ये बात आप लोग को स्पष्ट तौर पर समझ लेनी है और यह भी समझ लेनी है कि जो भी अधिकारी धर्म परिवर्तन से संबंधित दस्तावेजों का संकलन करते हैं और इस पूरी गतिविधि को प्रमाणित करते हैं तो उस दौरान आपके मामले में यह होना चाहिए कि इस प्रकार की सभी गतिविधियों में पूर्व स्वीकृति ली जाए और पूर्व स्वीकृति के बाद ही बाकी सब काम हो। ये आपको सुनिश्चित करना है। तो कौन करता है ये सब कार्य? राज्य में जिम्मेदारी होती है जिला मजिस्ट्रेट की कि आप के यहाँ पे जो भी धर्म परिवर्तन संबंधी गतिविधियां हो रही हैं आप उनका रिकॉर्ड रखें और ऐसी गतिविधियों में पूर्व मंजूरी प्रदान करें। यदि पूर्व मंजूरी प्रदान नहीं की जाती है तो धर्म परिवर्तन जैसी गतिविधियों को रोक लगा दी जाती है, वह कार्य पूर्ण नहीं हो पाते।
तो खास न्यूज़ है अपने आप में, गुजरात सरकार क्यों सामने आई है, क्यों गुजरात सरकार ने सामने आकर के परिपत्र जारी किया। परिपत्र जारी करते हुए कह दिया है कि जिला मजिस्ट्रेट जिम्मेदारी पूरी करें, पूर्व अनुमति दे, यदि पूर्व अनुमति नहीं मिल रही है तो उस दौरान चीजों पर रोक लगाए। वहीं साथ साथ देखने में यह भी आ रहा है कि इन्होंने साफ साफ कह दिया कि हिंदू धर्म के अंदर बौद्ध नहीं है, जैन नहीं है, सिख नहीं है। क्यों कह रहे हैं ऐसा, मामला क्या सामने आ रहा है, जरा चीज़ों को समझते जानते हैं कि आगे बढ़ते हैं। लेकिन उस सबसे पहले ज़रूरी है एक प्रश्न भी हम लोग देख लेते हैं, कुछ इस प्रकार का प्रश्न हो सकता है कि आप लोगों से प्री परीक्षा में पूछ लिया जाए, तो यदि चीज़ें क्लियर हैं तो आंसर कॉमेंट कर दीजिए और साथ साथ अपने मेंस के जो भी नोट्स हैं ना वह बना लीजिएगा, ताकि कहीं भी अगर आपको मुख्य परीक्षा में ऐसा कोई प्रश्न देखने को मिले तो आप लोग विचार अपने वहां पर प्रस्तुत करने में कोई परेशानी आपको ना उठानी पड़े। ठीक है, चीज़ें क्लियर है, आइए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं क्या क्या मामला है यहाँ पर। तो देखिए, सबसे पहले कह रहे हैं कि गृह विभाग की तरफ से यह परिपत्र जारी किया गया है। इसमें साफ साफ कहा गया है कि बौद्ध धर्म को एक अलग धर्म माना जाएगा राज्य में। अब आप सोच रहे होंगे कि बौद्ध धर्म को ही क्यों हिट किया जा रहा है, बाकी और धर्म जैसे कि जैन हुए, सिख हुए, उनको लेकर के तो बातें अधिक नहीं हो रही है, बौद्ध धर्म को लेकर के अधिक बातें क्यों हो रही है? तो देखिए, इसके पीछे का जो सबसे बड़ा कारण है वो यह है कि प्रतिवर्ष राज्य के अंदर खासतौर पे गुजरात में ही हिंदुओं की एक बड़ी संख्या को बौद्ध बनाया जा रहा है। और अगर हम लोग हिंदुओं में भी बात करें कि कौन सा ऐसा वर्ग है जिसको खासतौर पर टारगेट किया जा रहा है और उसको बौद्ध धर्मों में शामिल किया जा रहा है, तो देखिए वह है दलित समुदाय। दलित समुदाय जो है उसको यह रियलाइज कराया जाता है कि देखिए आपका हिंदुओं के बीच में कोई महत्व नहीं है, आपको निम्न स्थान दिया गया है और इस निम्न स्थान की वजह से आपकी सदैव समाज में अवहेलना हो रही है, आपको अधिकारों से वंचित रखा गया है, आपकी जो वर्तमान स्थितियां हैं वह सभी इसी कारण से है। जो भी यह वर्ण व्यवस्था है वह मुख्य रूप से उत्तरदायी है। अब किसी के मन में आप हीन भावना उत्पन्न कर रहे हैं, हीन विचारों को शामिल कर रहे हैं, उसको रियलाइज करा रहे हैं कि आप बाकियों से कम हैं, तो क्या क्या होता है कि आप व्यक्ति को दूसरा स्थान भी दिखा दे रहे हैं। अब आपने जो व्यक्ति को दूसरा स्थान दिखाया, उस दूसरे स्थान में हम बता रहे हैं कि देखो यहाँ तो सब बराबर है, यहाँ सब समान है, यहाँ किसी के बीच में कोई भेदभाव नहीं है। यही जो एक ट्रेडिशन है, यही ट्रेडिशन क्रिश्चियनिटी में भी देखा गया है। क्रिश्चियन जो भी हमारे यहाँ मिशनरी आए थे उन्होंने भी दलित समुदाय को ही टारगेट किया था और दलित समुदाय को टारगेट करते हुए रियलाइज करवाया था कि देखो आप बाकियों से अलग हो, आपको हीन माना जाता है, आपको आपके अधिकार नहीं मिलते, ऐसा माना जाता है कि आप जिन चीज़ों से जुड़ जाते हैं वह अशुद्ध हो जाती हैं, अपवित्र हो जाती हैं। आप समझो कि आप भी बाकियों के समान हो, लेकिन धर्म गलत है, आप गलत धर्म में हो, इस वजह से आपके साथ ये स्थिति हो रही है। अगर आप क्रिश्चियनिटी को एक्सेप्ट करते हैं तो क्या होगा, सब बराबर है। सेम वही चीज बौद्ध भी रियलाइज करवा रहे हैं और एक बड़ी संख्या में दलित लोगों को बौद्ध बना ले रहे हैं। और ये कोई परंपरा भी नई नहीं चल रही है। इसके अलावा हम लोग पहले भी ये चीज़ देखते हुए आ रहे हैं कि बहुत सारे लोगों ने पहले भी इस कारण से बौद्ध धर्म को अपनाया है और वह इस तरह आगे बढ़ते चले गए हैं।
तो यही कारण है कि बौद्ध धर्म को खासतौर पर टारगेट किया गया है, मेंशन किया गया है, इस सर्कुलर के अंदर बताया गया है कि बौद्ध धर्म एक अलग धर्म है और यदि आप एक धर्म से दूसरे धर्म में जा रहे हैं तो उसका अर्थ है कि नियमों और कानूनों का पालन पूरी तरह से होना चाहिए, बिना किसी भी यहाँ पर चीज को अवॉइड किए हुए, कोई भी ढिलाई किए बिना। यहाँ पर यह भी इन्होंने मेंशन कर दिया कि देखो, एक बड़ी संख्या में गुजरात में लोगों का धर्म परिवर्तन हो रहा है और उन्हें हिंदू से बौद्ध बनाया जा रहा है, तो इस दौरान जो भी व्यक्ति इस कार्य में जुड़ा हुआ है, यानी कि जो भी समुदाय है, जो भी समुदाय का हेड है, जो बड़ी संख्या में लोगों का धर्म परिवर्तन करा रहा है, वह चीजों के लिए पहले से ही मामला ध्यान रखे कि आपको निर्धारित प्रारूप के अकॉर्डिंग जाकर के जिला मजिस्ट्रेट से पूर्व अनुमति लेनी होगी। आप जिला मजिस्ट्रेट के सामने जाके यह नहीं कह सकते कि देखो हिंदू और बौद्ध एक ही तो हैं, सब चीजें एक हैं, बस नाम ही का तो फर्क है, बाकी सब कुछ तो एक एक चल रहा है। क्या पूर्व मंजूरी लेना, क्या नियमों का पालन करना, समझिए मजिस्ट्रेट साहब, आप ये बात नहीं कहेंगे। यहाँ पर इन्होंने क्लियर कर दिया, इन्होंने कहा है कि जो पैटर्न निर्धारित है उस पैटर्न को आप फॉलो करें, आप ड्राफ्ट लें, उसके अकॉर्डिंग पहले जिला मजिस्ट्रेट के पास जाएं और जो भी आपके यहाँ पर धर्म परिवर्तन संबंधी गतिविधियां होने वाली है, कार्यक्रम होने वाला है, उसके लिए पूर्व अनुमति लेकर के ही सभी कामों को आगे बढ़ाएं, अन्यथा आप कामों को आगे ना बढ़ाएं। वहीं आपके इस कार्यक्रम के अंदर कितने लोगों का धर्म परिवर्तन कराया गया है, कितने लोग हिंदू से बौद्ध बने हैं, यह सभी जानकारियां भी जिला मजिस्ट्रेट को देनी जरूरी है। तो यह भी उन्होंने साफ तौर पे कह दिया गया है कि धर्म परिवर्तन करने वाले जो व्यक्ति होंगे निर्धारित प्रारूप के अकॉर्डिंग वह जिला मजिस्ट्रेट को चीजें सूचित करेंगे। हर एक चीज मेंशन उन्होंने कर दी है। आप करवा रहे हैं, कैसे करवा रहे हैं, कहाँ करवा रहे हैं, कितने व्यक्तियों का धर्म परिवर्तन करवा रहे हैं, कोई दबाव के बिना है, यह सभी चीजें भी क्लियर करनी होगी। किस किस का कराया गया है उसकी भी हर एक डिटेल आपको देनी होगी। सब चीजें मेंशन करना जरूरी है। और सरकार इस प्रकार से पूरा डाटा कलेक्ट करती है राज्य में धर्म परिवर्तन होने वाले लोगों का। ठीक है, इसके साथ ही यहाँ पर एक खास बात देखने में यह भी आई है कि जिस प्रकार से बार-बार लोग यही मानते हैं कि हिंदू और बौद्ध एक ही हैं, तो इस वजह से आपने क्या किया कि राज्य के कानून का उल्लंघन किया है, चीजों को अवॉइड किया है, इग्नोर किया है। तो सरकार खुद कह रही है कि देखो कि धर्म परिवर्तन का मामला कैसा भी हो, चाहे आप हिंदू से बौद्ध बन रहे हो या कुछ और मामला हो, यह बात ध्यान रखनी है कि राज्य में हमारे खास कानून है, इसको कहा जाता है गुजरात धार्मिक स्वतंत्रता अधिनियम 2003। इस कानून के हर एक प्रावधान का पालन होना चाहिए। यदि इस कानून का प्रावधान पालन नहीं होगा तो देखिए चीजें फिर गड़बड़ा सकती हैं, इसके लिए आपको तैयार रहना होगा। इसके साथ साथ ही जिला मजिस्ट्रेट के लिए कुछ खास आदेश भी इन्होंने जारी कर दिए हैं। उन्होंने साफ साफ कहा है कि जिला मजिस्ट्रेट जब कभी भी धर्म परिवर्तन संबंधी कोई भी कार्य कर रहे हैं तो उस दौरान सबसे पहले तो जरूरी है कि जो कानूनी प्रावधान है वह उन कानूनी प्रावधानों का विस्तृत अध्ययन कर लें। ऐसा नहीं है कि आप चीज़ों को स्टडी नहीं कर रहे हैं, जान नहीं रहे हैं, समझ नहीं रहे हैं, जैसा मान लिया गया है, जो धारणा चल रही है उस धारणा के अकॉर्डिंग आप आगे बढ़ जा रहे हैं, यह सब नहीं होना चाहिए। पहले कानूनों को समझो। साथ साथ उन्होंने यह भी कहा कि कानून समझने के अलावा समय समय पर राज्य सरकार जो आदेश दे रही है धर्म परिवर्तन गतिविधियों के बारे में, जरूरी है कि आप उन सभी निर्देशों का भी पालन करें।
और निर्देशों का पालन करते हुए ही आपके पास जो आवेदन आ रहा है धर्म परिवर्तन का, उस पर अंतिम निर्णय लें। और निर्णय लेते समय कोई पक्षपात नहीं करना है, कोई भेदभाव नहीं करना है, चीज़ें जो निर्धारित हैं कानूनों के अकॉर्डिंग, नियमों के अकॉर्डिंग, उसको ही आपने फॉलो करना है। ये चीज़ें भी ध्यान रखनी है। ये भी इन्होंने स्पष्ट कर दिया है सर्कुलर देते हुए। पर ये सभी चीज़ें क्यों हो रही हैं? क्यों गुजरात सरकार सामने आई? क्यों गुजरात सरकार ने सर्कुलर जारी किया? मजिस्ट्रेट्स के लिए ऑर्डर जारी कर दिए, धर्म परिवर्तन करने वाले लोगों के लिए ऑर्डर जारी कर दिए, बता दिया कि धर्म अलग अलग हैं, और इसके अलावा सभी चीज़ें स्पष्ट कर दी कि भाई कानूनों का उल्लंघन नहीं होना चाहिए। पर क्यों हो रहा है ऐसा? राज्य सरकार ने ऐसा क्या नोटिस किया है राज्य में व्यवस्था के अंदर जिस वजह से ये सभी चीज़ें सामने आ रही हैं? तो देखिए, गुजरात सरकार ने नोटिस किया है कि कई वर्षों से जो राज्य में अलग अलग धार्मिक उत्सव हो रहे हैं, उन धार्मिक उत्सवों के अंदर लोगों का धर्म परिवर्तन कराया जा रहा है। देखने वाली बात यह है कि ये जो धार्मिक उत्सव होते हैं, यह खास तौर पे हिंदू समुदाय के ही धार्मिक उत्सव होते हैं, लेकिन इस दौरान जो बौद्ध संघ है राज्य के अंदर, वह संघ वहां पे पहुंचते हैं, लोगों से बातचीत करते हैं, उनका धर्म परिवर्तन करवा देते हैं। तो अलग अलग अवसरों पर देखा जा रहा है कि लोगों का धर्म परिवर्तन हो रहा है। जैसा कि आपको मैंने बताया, खास तौर पर टारगेट किया जा रहा है दलित समुदाय के लोगों को। उनको रियलाइज कराते हैं चीज़ें कि आपको अलग माना जाता है, आपको पिछड़ा माना जाता है, आपको नीच माना जाता है, उसके बाद आपका धर्म परिवर्तन कराया जाता है, आपके अंदर हीन भावना डाली जाती है। और खासतौर पर ये लंबा पैटर्न है, जो भी आ रहा है धर्म परिवर्तन करवाने के लिए वह इसी वर्ग को खासतौर पर टारगेट करता भी है, यह देखा जा रहा है। तो दलित वर्गों के लिए माना जा रहा है कि आपको ही, दलित लोगों को ही सबसे अधिक इसमें टारगेट कर रहे हैं और धर्म परिवर्तन उनका करा दे रहे हैं। वर्ष 2023 के लिए आंकड़ा कह रहा है कि 2000 लोगों का लगभग धर्म परिवर्तन हुआ है वर्ष भर में। वहीं इसके अलावा कुछ बड़े डाटा इस प्रकार है कि 2 अक्टूबर के दिन माना गया कि लगभग 900 लोगों का धर्म परिवर्तन हुआ। यह एक बड़ा आंकड़ा भी सामने आया था। तो इस प्रकार की चीजें राज्य में हो रही है। राज्य सरकार ने यह नोटिस किया और फिर उसके बाद इस तरफ अपना एक रुझान प्रस्तुत किया, अपना विचार प्रस्तुत किया। इसके अलावा राज्य सरकार ने यह भी नोटिस किया कि जब जब बात आती है हिंदू समुदाय, मुस्लिम समुदाय की या हिंदू धर्म मुस्लिम धर्म की, तो लोगों को क्लैरिटी रहती है कि अलग अलग धर्म है। लेकिन जब जब बात आती है बौद्ध, जैन, सिख की, पारसी की, ईसाई की, तो इनको लेकर के ना बहुत अधिक भेदभाव नहीं रखा जाता, चीज़ों को थोड़ा स्मूथ लिया जाता है। और राज्य सरकार यहाँ पे यहाँ पे ये भी देख रही है कि जो जिला मजिस्ट्रेट के कार्यालय हैं, वह कार्यालय अलग अलग परिस्थिति में अलग अलग रूप से कानूनों की व्याख्या कर रहे हैं। अब आप अधिनियम की अलग अलग परिस्थिति में अलग अलग व्याख्या करेंगे तो यह सब चीज़ें भी ठीक नहीं। जैसे कि एक बड़ा मामला यही हम लोग के सामने आ रहा है कि हिंदू के अंदर ही बौद्ध माने जा रहे हैं, यानी कि बौद्ध लोग जो हैं वह हिंदू समुदाय का, हिंदू धर्म का ही हिस्सा। अब आप एक चीज सोचिए, मान लीजिए कि मैं जिस समुदाय का हिस्सा हूं मैं उससे अलग क्यों होऊंगा? अगर आप सभी यह मानते हैं कि सभी बौद्ध जो हैं वह हिंदुओं का ही अंग है, तो इस स्थिति में धर्म परिवर्तन की आवश्यकता ही क्या है? कोई आवश्यकता है? बिल्कुल कोई आवश्यकता नहीं है। अब अगर आप पहले ही ये मान रहे हैं कि देखिए हिंदू अलग है, बौद्ध अलग है, तब जाकर के तो बिल्कुल आपको आवश्यकता रहेगी कि धर्म परिवर्तन होगा तो ही चीजें बदलेंगी। पर जब हमने पहले ही ये मान लिया कि हिंदुओं में ही आ रहे हैं बौद्ध, तो अंतर क्या रह गया? आ तो आप उसी कैटेगरी में रहे, तो फिर क्यों धर्म परिवर्तन करा रहे हैं? क्या ही ऐसी आवश्यकता पड़ रही है? ये सब कुछ नहीं होना चाहिए। ये मान रहे हैं चीजें हैं, और जितने भी संघ इस तरफ आगे आ रहे हैं धर्म परिवर्तन कराने के लिए, उनको भी समझना होगा कि चीजें है अलग-अलग। जब चीजें अलग-अलग हैं तो उसका अर्थ यह है कि नियमों का पूरा पालन होना चाहिए, और कार्यालय कोई भी रहे, परिस्थिति कोई भी रहे, नियम सेम रहेगा और सबके लिए सेम रूप से ही उसको डिफाइन किया जाना भी जरूरी है, यह भी समझना होगा। यहाँ पर यह देखने को आ रहा है कि भाई हिंदू धर्म से जब लोग बौद्ध बन रहे हैं तो उस दौरान नियमों का पालन नहीं हो रहा है। क्यों? क्योंकि मनोवृत्ति चल रही है। पहले ही कह देते हैं कि जी हिंदुओं में ही तो आते हैं बौद्ध, बाहर नहीं है, तो है तो फिर नियमों में ढिलाई हो जाती है। इसके अलावा देखने में यह भी आ रहा है कि बड़ी संख्या में जो आवेदन हो रहे हैं वे अलग-अलग निकायों के द्वारा हो रहे हैं, जो कि गड़बड़ का मामला भी दिखा रहा है। अलग-अलग जो बौद्ध संघ हैं वह आते हैं आगे और एक बड़ी संख्या में एप्लीकेशंस देते हैं और चीज़ों को आगे बढ़ाते हैं और थोड़ा-थोड़ा चीज़ों को मैनिपुलेट करने की कोशिश भी करते हैं ताकि नियम जो भी हैं उस प्रक्रिया का पूरा पालन ना हो या वह बच जाए और चीज़ें थोड़ा स्मूथ हो जाए उनके लिए। तो यहाँ पर चीज़ें ये हो रही हैं। इसके अलावा जब जब कोई भी व्यक्ति जाता है जो हिंदू से बौद्ध बन रहा होता है या धार्मिक समुदाय के माध्यम से हो रहा है, तो यहाँ पर खुद कह देते हैं कि देखो धर्म तो दोनों का एक ही है। जब धर्म दोनों का एक है तो ऐसी स्थिति में पूर्व अनुमति की आवश्यकता नहीं है। जबकि नियम यह कहता है कि अगर कभी भी कोई भी व्यक्ति एक धर्म से दूसरे धर्म में जा रहा है तो जरूरी है कि आप जिला मजिस्ट्रेट से पूर्व अनुमति ले लें, लेकिन पूर्व अनुमति भी नहीं ली जा रही है, यह भी राज्य सरकार ने नोटिस किया है। इसके अलावा राज्य सरकार नोटिस किया कि भाई अलग-अलग जगह पर बहुत सारे मामलों में ढिलाई का जो कारण बना है वह बना है संविधान का अनुच्छेद 25 का भाग 2। क्यों? क्योंकि 25 के भाग 2 में ही यही चीजें देखने को मिलती है कि सिख धर्म, जैन धर्म, बौद्ध धर्म सब हिंदू धर्म का ही अंग है। तो इसके अकॉर्डिंग चीजें चल रही है। लेकिन राज्य सरकार ने स्पष्ट कर दिया कि देखो अंग नहीं है, अगर अंग है तो धर्म परिवर्तन की जरूरत नहीं है, अगर धर्म परिवर्तन की जरूरत पड़ रही है तो ये सीधा सीधा स्पष्ट है कि भाई आप एक नहीं हो सकते। ठीक है। अब इसके साथ साथ जरूरी है कि गुजरात धार्मिक स्वतंत्रता अधिनियम भी समझ लिया जाए। अब तक की हम लोगों ने जो स्थिति समझी वहां हमने ये समझा कि अभी न्यूज़ क्या है, न्यूज़ के पीछे के कारण क्या है और राज्य सरकार के द्वारा क्या क्या आदेश दे दिए गए हैं, सभी चीजें स्पष्ट हैं। इसी का जरूरी है कि हम लोग गुजरात सरकार का धार्मिक स्वतंत्रता अधिनियम भी समझ लें, जिसको वर्ष 2003 में राज्य सरकार के द्वारा लागू किया गया था। क्या कहता है ये? देखो इस अधिनियम का खास तौर पर सीधा सीधा अर्थ यह है कि धार्मिक परिवर्तन तो हो रहा है, धर्मांतरण तो हो रहा है, ठीक है, कोई दो राय नहीं है, लेकिन धर्मांतरण के समय बीच में बल नहीं आना चाहिए। ऐसा नहीं कि जबरदस्ती आप किसी व्यक्ति का धर्म बदलवा दें।
दूसरा, प्रलोभन भी नहीं होना चाहिए। देखो, ज़बरदस्ती वाले मामले में कुछ भी आ सकता है, बल के मामले में कुछ भी आ सकता है। कोई आपके ऊपर दबाव बना रहा है, कह रहा है कि आपके बच्चों को मार देंगे या फिर चोट पहुंचाएंगे, घर तोड़ देंगे, घर से निकाल देंगे, या फिर काम पे नहीं जाने देंगे, काम से निकाल देंगे, पैसे नहीं कमाने देंगे, चीज़ों में बाधा उत्पन्न करेंगे, ये सब बल के ही श्रेणी में आते हैं। प्रलोभन देने का मामला भी आता है, बहुत सारे लोग प्रलोभन देते हैं, आपको पैसा दिया जाएगा, या फिर हम लोग देखते हैं कि बहुत सारे मामले शादी के भी आते हैं, विवाह के मामले में भी देखा जाता है, धर्म बदल लोगे तो शादी कर लेंगे। आप रिलेशनशिप में आए हैं, आप अलग अलग धर्म के मामले में हैं, हिंदू पक्ष है या दूसरा पक्ष कोई और है, तो अंत में जब विवाह की बात चल रही होती है, चीज़ें बदलती है, तो कह देते हैं कि देखो विवाह तो हो सकता है लेकिन आपको हमारा धर्म स्वीकारना पड़ेगा। तो उस स्थिति में मामला गड़बड़ा आता है। ठीक, इसके अलावा चीज़ें जो होती हैं, हम देखते हैं कि बहुत बार धोखाधड़ी के माध्यम से भी चीज़ें होती हैं। आपको बता दिया कि मैं इस धर्म में हूँ, बाद में विवाह हो गया, पता लग रहा है कि व्यक्ति दूसरे धर्म का है, इसको धोखाधड़ी का मामला माना जाता है। तो इसी वजह से राज्य सरकार ने अपना कानून बनाया जिसमें शामिल किया कि देखो बल के माध्यम से अगर धर्म परिवर्तन होगा तो इसको शून्य माना जाएगा, प्रलोभन देकर धर्म परिवर्तन होगा तो भी शून्य माना जाएगा, गलत बयानी यानी कि धोखाधड़ी, मैं आपको गलत बातें बताऊं, धर्म बदलवा दूं तो भी इसको ही गलत माना जाएगा और धर्म परिवर्तन शून्य करा दिया जाएगा। इसके अलावा कोई भी कपटपूर्ण गतिविधि या कपटपूर्ण विधि के माध्यम से आप चीज़ों को करेंगे तो भी इसको गलत माना जाएगा। अगर आप किसी भी रूप में गलत तरीके से, मतलब व्यक्ति की अपनी मर्जी नहीं है, व्यक्ति स्वेच्छा से धर्म बदलना चाहता है तो मामला अलग है, उसका मौलिक अधिकार है, उसको अधिकार मिले हुए हैं कि वह किसी भी धर्म को माने। लेकिन आप मर्जी नहीं है उसकी, पर फिर भी किसी अन्य कारण से धर्म बदलवा दे रहे हैं, उसको पता नहीं है धर्म बदल गया, कई बार ऐसा भी होता है। तो उस दौरान अगर ऐसी कोई चीज़ें हो रही है तो धर्म परिवर्तन जो होगा वह शून्य करार दिया जाएगा। और इसी चीज़ को प्रतिबंधित करने के लिए 2003 में राज्य सरकार ने कानून बना दिया था। पहले 2003 में कानून बन जाने के बाद में एक बड़ा संशोधन 2021 में किया राज्य सरकार ने, और 2021 में जो संशोधन किया उसमें मामला यह आया कि विवाह के द्वारा अगर कोई व्यक्ति जबरदस्ती धर्म परिवर्तन कराता है तो उसको भी गलत ही माना जाएगा, ठीक नहीं माना जाएगा। इसी कानून में प्रावधान किया गया है कि देखो जब जब धर्मांतरण की बात होगी तब तब जिला मजिस्ट्रेट की पूर्व अनुमति लेना अनिवार्य होगा। यदि धर्म परिवर्तन का कोई भी मामला आ रहा है, धर्मांतरण का मामला आ रहा है, लेकिन पूर्व अनुमति नहीं ली जा रही है, तो समझ लो ये चीज़ें गलत जा रही हैं। और फिर जिला मजिस्ट्रेट को अधिकार है कि वह अपने अकॉर्डिंग मामले को आगे बढ़ाए, केस रजिस्टर करना है, कोई भी लीगल प्रोसीडिंग करनी है, वह सब चीज़ें है कर सकते हैं। अगर इस पूरे कानून के तहत कोई भी व्यक्ति दोषी पाया जाता है, आपने बल से धर्म बदलवाया है, प्रलोभन देके बदलवाया है, विवाह के माध्यम से धर्म बदलवाया, यदि व्यक्ति की मर्जी नहीं थी, जबरदस्ती धर्म बदलवा दिए हो, तो उस स्थिति में आपको अधिकतम 10 वर्ष का कारावास हो सकता है। इसके साथ ही 5 लाख रुपए तक का जुर्माना भी आपके ऊपर लगाया जा सकता है, ये भी इसमें व्यवस्था की गई है। तो सावधान रहें, सतर्क रहें, गलत काम ना करें और बाकी सभी चीज़ों के लिए आप समझदार हैं। खैर, न्यूज़ कैसी लगी और सारी बात कैसी लगी बिल्कुल आप लोग कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। हालांकि इसके अलावा एक प्रश्न का आपको उत्तर देना, यह प्रश्न यहाँ पर है तो जल्दी से इसका आंसर आप कमेंट कर दीजिए। बेहद सरल सा प्रश्न है, हर एक चीज़ आप जान गए हैं। कैसा लग रहा है आपको गुजरात सरकार का यह आदेश? क्या लगता है हिंदुओं में ही शामिल हैं बौद्ध, जैन, सिख, या फिर सब अलग अलग हैं?
अपने विचार ज़रूर प्रस्तुत करने हैं और वीडियो ठीक लगी है तो इन्फॉर्मेटिव लगी है, बाकी साथियों तक ज़रूर शेयर करना है, वीडियो को लाइक किए बिना नहीं जाना है। हाँ, आपको आंसर भी चाहिए होगा तो देखिए आप लोग की स्क्रीन पर है। उम्मीद करता हूँ कि आंसर सही रहा, समझा होगा आप लोगों ने, आपका आंसर सही रहा होगा कमेंट बॉक्स में। आ, बाकी बातें हम लोग करते हैं अगले वीडियो में कुछ नए विषयों के साथ। तब तक के लिए विदा दीजिए। Thank you so much.